सीख रहा हूँ। इस जीवन में बहुत सारे नए खट्टे मीठे अनुभव हैं, बहुत सारे लोग आए, बहुत सारे लोग गए, बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ सिखाया। तो एक अपील भी करूँगा अपने साथियों से, जो वास्तविकता मुझसे प्यार करते हैं, मुझमें विश्वास रखते हैं, मुझमें उम्मीद रखते हैं, कि अपना समय किसी पर टीका टिप्पणी करने में खर्च मत करो। किसी को बुरा कहने से हम अच्छे नहीं हो सकते और किसी को अच्छा कहने से हम बुरे नहीं हो सकते। हमें अपना काम करते रहना चाहिए, ईमानदारी से अपना काम करते रहना चाहिए और हमारी पूरी एनर्जी हमारे मिशन को कामयाब करने में लगनी चाहिए, ना कि इधर उधर की बातों में। आप समझदार हैं और मैं आपसे अपील करता हूँ कि आप समझदारी दिखाएँ, किसी पर टीका टिप्पणी ना करें, सियासी दुश्मनों को खुश होने का मौका न दें। हमें अपने काम को जिम्मेदार से करना और हम पे लक्ष्य है। जो लोग लक्ष्यविहीन होते हैं वो इधर उधर ध्यान देते हैं इन सब चीज़ों पे। हमें ध्यान देना चाहिए हमारे लक्ष्य पे। क्या अभी बेरोजगारी खत्म हो गई है? क्या महँगाई की समस्या खत्म हो गई है? कि गरीबों को अच्छा रोटी कपड़ा मकान मिलने लगा है? कि अच्छे स्कूल कॉलेज बन गए जो हम लोग इतने खाली हो गए हैं कि इधर उधर की बातों पर ध्यान दे रहे हैं? क्या हमारा राजकाज आ गया है? क्या सब लोगों को सुख सुविधा मिलने लगी? क्या बूढ़ी माओ को सम्मान का और सुख सुविधा का जीवन मिल रहा है? क्या बहनों को उनके जो सपने हैं पढ़ने के, आगे बढ़ने के, नौकरी के, रोजगार के, सम्मान जीने के, जो जुल्म जाती उनके साथ हो रही है, क्या वो खत्म, वो जुल्म जाती खत्म हो गई है? क्या उनके सपने पूरे हो गए? क्या नौजवान भाइयों को रोजगार मिल गया, उद्योग धंधे लग गए हैं, अच्छे हॉस्पिटल बन गए हैं? क्या क्या कानून व्यवस्था अच्छी हो गई है? क्या हर व्यक्ति की सुनवाई होने लगी है? क्या सब लोगों से इंसानों जैसा सलूक हो रहा है? मैं अब बहुत जल्द नगीना के गांव-गांव जाऊंगा और अपने घर को मजबूत करूंगा। जिन गांव के लोगों ने मुझे सम्मान दिया, उस समय मैं उनसे वोट मांगने गया तो हर नेता ने उनको ठगा है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। मैं उन विश्वास से जाऊंगा उनके पास, उनको विश्वास दिलाने की अब उनकी हर लड़ाई की जिम्मेदारी चंद्रशेखर आजाद की है। उनके हर सुख और दुख में मैं उनके साथ हूं। मैं आपसे अपील करता हूं देश भर के साथियों से, अपने लक्ष्य पर ध्यान दीजिए और मुझे इस लड़ाई को लड़ने का मौका दीजिए। अपनी पूरी एनर्जी पहले आंदोलन को समझिए। कोई आपको मामूली कहता है इसका मतलब आप मामूली हो जाते हैं, कोई आपको छुटभैया कहता है इसका मतलब आप छुटभैया हो जाते हैं, कोई आपको आपके बारे में टीवी पे बैठकर टिप्पणी कर देता तो आप, आप बुरे हो जाते हैं। किसी ने आपसे कह दिया कि भाई वो एक पार्षद जिता सकते हैं, वो कितने बड़े नेता हैं, तो आप छोटे हो गए। कि आदमी का काम संघर्ष कुछ नहीं रखता। मैंने ये, ये वहीं से नगीना से खरीदी, सौ रुपए की शर्ट है ये, एक ठेली उससे आ, वो क्या कहते हैं उसको, वो जो पहले आता फोल्डिंग फोल्डिंग पे रखी हुई शर्ट खरीदी मैंने सौ रुपए की शर्ट तो क्या मेरे कपड़ों से मेरी वैल्यू तय करोगे? बड़े लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, उनको गरीबों की तकलीफ़ का एहसास नहीं है। आओ जाके चखो उनकी ज़िंदगी तो एहसास होगा। उनकी छोटी छोटी गलियाँ देखो, उनके भूखे पेट देखो, बिना दवाई के उनको बिस्तरों पे मरते हुए देखो, उनके सपनों कुचलते हुए देखो। जब शादी आती है तो उनको उधार मांगते उनके हाथ देखो लोग आगे फैलते हुए। जब उनको अपने घर में और कोई काम करना होता है तब उनके फैलते हुए हाथ देखो। जब उनके साथ कोई अन्याय होता है तब उनकी आँखों में उम्मीदें देखो। वो भी आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके मन में सपने हैं। बहुत सारे लोग तो इन उम्मीदें से जी रहे हैं, कोई आएगा मसीहा, कोई पीर पैगंबर आएगा उनकी जिंदगी बदलने के। उनको क्या पता है कि हर आदमी सिर्फ अपने मतलब के लिए। सबने गलत किया, सबने बुरा किया। ये व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है, ये पूरे गरीब, किसान, मजदूर, नौजवान, महिलाएँ, हर व्यक्ति की लड़ाई है। जो चाहता है उनको स्वाभिमान सम्मान का जीवन मिले। और हर जाति धर्म में अच्छे लोग हैं, मुझे मिले भी, बहुत अच्छे लोग मिले। लेकिन मैं आपको विश्वास दिला कहता हूं कि अभी लड़ाई शुरू हुई है, खत्म नहीं हुई। बहुत कुछ मिल जाए तो अहंकार मत करो, और बहुत कुछ चला जाए तो रोके जीवन खराब मत करो। हर दिन एक चैलेंज। अगर कुदरत ने आपको इज्जत दे दी तो उस इज्जत को संभाल के रखना, बरकरार रखना आपके लिए चैलेंज होगा। उसको बना के रखना चैलेंज होगा, उसको आगे बढ़ाना चैलेंज होगा, उसके जरिए बहुत सारे लोगों को नए अवसर पैदा हों, इतना काम करके दिखाना चैलेंज होगा। जनता के बीच रहना पड़ेगा, जनता की आवाज बनना पड़ेगा। अच्छे साथियों को, वो जो अच्छे हैं मिशन के लिए, भले ही वो आपसे नाराज हो, उनको मना के लाना पड़ेगा, अपने साथ जोड़ना पड़ेगा। अच्छे लोग कदर करनी पड़ेगी। नगीना के लोगों को क्या कैसे शुक्रिया अदा करूँ? मेरे जितना काम किया उन्होंने, इस तरह से मेरे साथ मिलकर संघर्ष किया जैसे वो खुद, ये उनकी व्यक्तिगत लड़ाई हो, मेरी हिफाजत की, मेरे लिए आरोप सहे।
ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने चालीस चालीस साल पुरानी पार्टियाँ छोड़ी अपनी तीस तीस साल पुरानी। मैं सबके सम्मान का ख्याल रखूँगा। लेकिन मैं आपसे कह रहा हूँ, कोई पैसे वाला बैठ के आपको कुछ भी कहेगा, आप पे आरोप लगा देगा तो क्या आप डर जाओगे? ये जो लोग हैं जो आप पे, आपको छुटभैया नेता और तमाम तरह की बातें करें, इनसे मत लड़ो। इनसे बेहतर काम करके दिखाओ। इनको काम से जवाब दो। किसी पे कोई टिप्पणी मत करो। अगर सच में मुझे भरोसा, अगर अगर मेरे सच में मुझमें, मुझे नेता मानते हो तो किसी पे कोई टिप्पणी मत करो, अपने काम पे ध्यान दो। नगीना के लोगों, मैं एडवोकेट चंद्रशेखर आजाद आपसे और देश के हर एक व्यक्ति, नागरिक से वादा करता हूँ कि जब तक इस देश में हर गरीब व्यक्ति को सुख सुविधा और सम्मान का जीवन नहीं मिलेगा, तब तक मैं चैन से नहीं बैठूँगा। जब तक संविधान को पूर्ण रूप से लागू नहीं करा, तब तक हम लोग चैन से नहीं बैठेंगे। जब तक व्यापारी, किसान, नौजवान, महिलाएँ, मजदूर, हर तबके को सुख सुविधा सम्मान का जीवन नहीं मिलता, तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। जब तक थर्ड थर्ड जेंडर को भी सुख सुविधा सम्मान का जीवन के घर में खुशहाल नहीं हुआ, तब तक चैन से नहीं बैठेंगे। और जैसे एक कहावत है क्रिकेट में कि मुँह से नहीं बल्ले से जवाब दो, या बॉल से जवाब, अगर आप बॉलर तो बॉल से जवाब दो, बल्लेबाज तो बल्ले जवाब दो। इसलिए आपसे कह रहा हूँ, अपनी ताकत बना के जवाब दो जिसको भी देना है। किसी की, मैंने पूरे चुनाव में किसी को बुरा नहीं कहा, सिर्फ अपनी खूबियाँ बताई। फिर आपसे कह रहा हूँ, अपनी खूबियाँ बताओ कि आप क्या कर सकते हो। और अब शुरू होने वाले, आज हमने झारखंड की दो और बिहार की तीन सीटों पर ऐलान किया लड़ने का। राजस्थान में भी हम कुछ सीटें लड़ रहे हैं और शायद हरियाणा में भी कल तक हम जो है अपनी सीट डिक्लेयर करेंगे जहां हम लड़ेंगे। जो लोग हमारे नौजवान साथी, गरीब साथी लड़ना चाहते हैं, अब उनको किस तरह से लड़ाना ये हमारी जिम्मेदारी है। तो मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूं उन लोगों का जो नगीना के लोग हैं, उन लोगों का जो वहां चुनाव लड़ाने आए, वो लोग जिन्होंने एक एक पैसा इकट्ठा करके वहां भेजा, उन सब का धन्यवाद करता हूं। और सबसे ज्यादा धन्यवाद करता हूं सोशल मीडिया का कि आपके जरिए पूरी दुनिया ने मुझे सुना हमेशा।
बहुत जल्द काम निपटा के चौबीस तारीख की रैली है, शायद कंफर्मेशन हो रही है अभी जोधपुर में। चौबीस तारीख की रैली के बाद आता हूँ। एक एक डर जो आप लोगों को लगा हुआ है कि वोट की चोरी ना हो जाए, उसका भी इंतजाम मैं कर रहा हूँ। वेयर हाउस में आपकी ईवीएम ना बदल दी जाए, और भी बहुत सारी चीजें। पहली बात तो जीत का अंतर ही इतना होगा कि दो चार दस बीस हजार नहीं होगा वो अंतर जो आपकी वोटों की चोरी हो जाए। लेकिन फिर भी आप, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, आपके एक एक वोट की रखवाली के लिए मैं खून का कतरा कतरा लगा दूंगा, आप चिंता मत करो, घबराओ मत। दो दिन से मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, गले में इन्फेक्शन का कारण मेरे गले से खून आ रहा था। आज मैं काफी ठीक हूँ, लेकिन आज एक इतना बड़ा हादसा घट गया। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, मेरी पूरी जिंदगी आप लोगों के लिए, आपके लिए, आपकी तरक्की के लिए, आपको इस देश में स्वाभिमान सम्मान का जीवन दिलाने के लिए, सुख सुविधाओं का जीवन दिलाने के लिए और भारत को मजबूत भारत बनाने के लिए, दुनिया में भारत की जो पहचान है, हवा हवाई नहीं, मजबूत पहचान बनाने के लिए मेरा पूरा जीवन समर्पित है। और मैं हर एक साथी का धन्यवाद दूंगा जिसने आके वहां प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मेरी मदद की। बिना नाम लिए सबका धन्यवाद करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम, जय भारत, जय संविधान। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। आप सबके लिए मंगल कामनाएं। ऐसे ही मेरा हाथ बटाते रहिए, मेरा साथ देते रहिए। आपका अपना चंद्रशेखर आजाद। रुकूंगा नहीं, झुकूंगा नहीं, और वो नोट नहीं बना जो आपके भाई खरीद ले। मौका मिलने दो, फिर दिखाता हूं कैसे लड़ी जाती है लड़ाई। आपका चंद्रशेखर आजाद। आशा उम्मीद कि आप मेरी बातों पर ध्यान दोगे और जो मैंने आपसे कहा उस पर काम करोगे, तब जाके मुझे लगता है कि संविधान बच पाएगा और हम लोग राजनीतिक ताकत बना के अपने लोगों के भला कर पाएंगे। धन्यवाद।